आज की हमारी कहानी है चतूर किसान एक बार की बात है एक किसान नदी पार करना चाहता था लेकिन उसके पास एक बकरी, एक सेर और एक गांस की गठरी थी इसलिए वे नदी पार एक साथ कर नहीं सकता था और उसे नदी पार करना भी जरूरी था वह अगर सेर को पहले ले जाता तो बकरी गांस खा जाती और अगर गांस को पहले ले जाता तो सेर बकरी को खा जाता अंत में उसने एक समाधान निकाला उसने पहले बकरी को साथ में लिया और नाव में बेट कर नदी के पार छोड़ कर आया इसके बाद दूसरे चक्कर में उसने सेर को नदी पार कराई लेकिन लोटते समय बकरी को वापस लेकर आ गया इस बार वह बकरी को इसी तरफ छोड़कर गांस की गठरी को लेकर सेर के पास छोड़कर आ गया इसके बाद वय फिर से नाव लेकर आया और बकरी को भी ले गया इस परकार उसने नदी पार कर ली और उसे कोई हानी भी नहीं हुई ये चोटी सी कहानी है जो हमें सिक्षा देती है हमें किसी भी पृष्थिती में हिमत नहीं हारनी चाहिए हमेशा अपने कार्य को पूरी लगन से करना चाहिए अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिए और अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए